Subscribe कीजिए Scholar Elite चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट educational videos सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Scholar Elite में। मैं ब्रजेश आपको यहाँ पर आज पढ़ाने जा रहा हूँ Jail Prahari का जो 19 जुलाई 2017 को हुआ था, उसका हम फर्स्ट शिफ्ट की आज हम बात करेंगे। हमने 18 जुलाई के तीनों शिफ्ट के क्वेश्चन देख लिए हैं और ये 19 जुलाई का है। तो इसका अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है तो उसकी लिंक नीचे दी हुई है और हमारा टेलीग्राम का आप चैनल जो है उसको ज्वाइन कर लीजिए, उसको नीचे लिंक दी है तो उसमें जाकर आप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए ताकि जो भी पीडीएफ होगी वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी आपको। और कमेंट करके बताइए कि आपको ये सीरीज कैसी लग रही है। अगर सीरीज अच्छी लग रही है तो उसको जो है ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिए और सिलेक्शन लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है हमारे पास कि मध्य प्रदेश के अलावा चंबल कहाँ पे बहती है, यानी कि चंबल नदी की बात कर जा रही है तो चंबल नदी की अगर हम बात करें तो ये इंदौर जो है आपका मध्य प्रदेश का एमपी का जो इंदौर है, तो इंदौर में एक मऊ जगह है, मऊ में है जानापाव पहाड़ी। कौन सा? जानापाव पहाड़ी। तो उस पहाड़ी से जो है ये निकलती है चंबल नदी। तो ये एमपी के अलावा जो है राजस्थान में भी जाती है। तो क्योंकि ऊपर के हिस्से में जो है एमपी आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा, राजस्थान में भी बहती है चंबल की नदी। ठीक है, तो I hope कि ये क्लियर हो गया होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा राजस्थान। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि भोपाल में भारत भवन किस वर्ष स्थापित हुआ। तो एक क्वेश्चन यहाँ से ये भी उठता है कि भारत भवन कहाँ है, और ये पूछे गए हैं ये क्वेश्चन। और पहला ऑप्शन आपको मिलता है दिल्ली, और सभी लोग अधिकतर दिल्ली लगाते हैं, लेकिन भारत भवन आपका भोपाल में स्थित है। ये हो गया। अब पूछा है कि कब बना है, इक्यासी में, तिरासी में, चौरासी में या फिर बयासी में। तो ये बना है आपका 1982 में, यानी कि 1982 में बना है भोपाल में, या स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न है कि भोपाल राज्य किस साल से ब्रिटिश का संरक्षण बन गया था? तो ये जो बना था 1818, इसको याद रखना है, 1818 में ब्रिटिश का संरक्षण यहाँ पे बन गया था। इसको आप ऐसे याद रख सकते हो कि जब हम 18 साल के आते हैं तो हमको ज्यादा जो है विदेशी लोग आकर्षित करते हैं, यानी कि विदेशी हम फैशन पे जाते हैं, विदेशी बोलचाल पे जाते हैं, फंकी लोग लेने लगते हैं। तो 18 18 इस तरीके से आपको याद रखना है। आप बोलोगे भाई सब में 18 है, लेकिन यहाँ पे 18 साल होना चाहिए, तो 18 18 इस तरीके से इसको याद रखना है। तो इसका आंसर है 18 18। अगला प्रश्न है कि भारत में मध्य प्रदेश किसका सबसे बड़ा उत्पादक है? तो देखिए ऑप्शन के हिसाब से आप जाएंगे चना, जूट, चीनी, चाय। तो देखिए चाय है नहीं, जूट यहाँ पे हमारा होता नहीं, पता है आपको जूट कहाँ होता है, बांग्लादेश के आसपास यानी पश्चिम बंगाल में होता है। तो ये ऑप्शन। चीनी, शुगर यहाँ पे गन्ना होता ही नहीं है ज्यादा, उत्तर प्रदेश वगैरह में होगा, तो ये भी कट गया। बचा कौन सा? चना। तो यहाँ पे चना होता है। अगर इस ऑप्शन में सोयाबीन होता, सोयाबीन होता तो सोयाबीन इसका सही आंसर होता। मालवा का पठार, इंदौर का हिस्सा, सोयाबीन वहां पे अधिक होता है और एमपी को जो है सोया स्टेट के नाम से भी जानते हैं। तो इसका आंसर होगा चना। तो इस तरीके से जो है इसको आप सॉर्ट आउट कर सकते हो कि आपने देखा भैया जूट, जूट तो पश्चिम बंगाल में होता है तो ये कट गया। चीनी उत्तर प्रदेश में है, गन्ना ज्यादा शुगर में होता है वहां हो गया। और चाय आपको सबसे अच्छी दार्जिलिंग में मिलेगी और चाइना सबसे ज्यादा उत्पाद करता है चाय का, तो ये भी नहीं होगा। तो इस तरीके से बचा कौन सा? चना। ठीक, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चना।
अगला प्रश्न देखते हैं क्या है यहाँ पर कि निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में अगर हम बात करें यहाँ पर चिर से दरियाँ बनाई जाती हैं, ठीक है, चिर से दरियाँ बनाई जाती हैं। तो इसको आपको देखो ऐसे याद रखना है, चिर से याद रखना है, चिर या फिर जिसको हम चिरना बोल सकते हैं या कटना बोल सकते हैं, जैसे नॉर्मल बोलते हैं कट गया, उसको हम बोलते हैं चिर गया या फट गया। तो भैया ये इससे क्या होगा, जब ये होगा तो दर्द होगा, ठीक है, दर्द से हो जाएगा दरी। और दर्द की बात करें यानी कि किसी को पेन हो रहा है यानी कि उसको आप सता रहे हो, सता रहे हो, तो सता से सतना हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो इस तरीके से थोड़ा सा रिलेट कर करके किसी चीजों को पढ़ोगे ना तो याद रहेगा। अब जैसे चिर दरिया, आपको जैसे आपने चीर दिया, दरी को चीर दिया और सता दिया किसी को, तो वो सतना हो गया, तो इसका आंसर क्या जाएगा, सतना जाएगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा रिलेट करके आपको पढ़ना है ताकि याद रहे। अगला प्रश्न देखते हैं कि मध्य प्रदेश में किस स्थान पर राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड ने H B J, H B J ये देखिए गैस पाइपलाइन का पहला अंतर्देशीय गैस आधारित संयंत्र स्थापित यहाँ पर किया है। तो यहाँ पर ऑप्शन है विजयपुर, कटंगी, हट्टा या फिर नीमच। तो इसका आंसर है विजयपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विजयपुर। अगला प्रश्न है कि विश्व सीरीज हॉकी टीम भोपाल बादशाह का कप्तान कौन है? तो उसकी अगर हम बात करें कप्तान की, तो ये कप्तान है यहाँ पर समीर दाद। कौन है? समीर दाद इसके जो है सही ऑप्शन मतलब आंसर होगा, तो ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में हिंदी साहित्य सुरक्षा और प्रोत्साहन के लिए निम्न से कौन सा संगठन यहाँ पे बना गया है? तो मेनली जो है साहित्य जो है यहाँ पर साहित्य परिषद की गठन की गई है। हिंदी साहित्य परिषद आपने सुना होगा नाम, तो ये साहित्य पर, जो है आपका साहित्य परिषद इसकी यहाँ पर आ, संगठन का काम करती है और ये सब चीजें होती है। तो इसका आंसर साहित्य परिषद। अगला प्रश्न है कि बघेलखंड जो होता है आपका, तो बघेलखंड क्षेत्र के बसदेवा निम्नलिखित में से कौन से पौराणिक पात्रों देवताओं के बारे में गाते हैं? तो बघेलखंड का क्षेत्र है, उसमें बसदेवा जो है ये मेनली जो है श्रवण कुमार से रिलेटेड चीजें उनके बारे में गीत वगैरह गाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा श्रवण कुमार, एकदम सही आंसर होगा। अगला प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन से जिले में हीरे का उत्पादन होता है? तो भैया एमपी में एकमात्र, भारत में एकमात्र पन्ना जिला जो है जहाँ पर हीरे मिलते हैं और यहाँ पे हरा हीरा भी मिलता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है। तो अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पर कि 18वीं शताब्दी की बात की जा रही है जिसमें होलकर रानी अहिल्याबाई की बात की जा रही है। प्रतिभा निम्नलिखित में से कौन सी कला के रूप में जो है प्रेरित इसको किया जाता है? तो मेनली यहाँ पर अगर हम बात करें तो महेश्वरी साड़ी से रिलेटेड चीजें यहाँ पर होती हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? महेश्वरी साड़ी। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में गन कैरेज फैक्ट्री जीसीएफ कहां पर है? तो भैया जीसीएफ जो है जेबीपी यानी कि जबलपुर में आपको देखने को मिल जाएगा। जीसीएफ है जबलपुर में, सीओडी भी है यहाँ पर जबलपुर में, ठीक है।
सेंट्रल ऑर्डिनेंस डिपो है, बीएसएनएल है आपका ट्रेनिंग सेंटर है बीएसएनएल का, ठीक है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो मतलब ओएफके है यहाँ पर, ठीक है, ओएफके भी जबलपुर में आपको देखने को मिलेगा, ग्रे आयरन भी मिलेगा, जीआई भी मिलेगा आपको ग्रे आयरन। तो ये बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। I hope कि ये क्लियर हो गया होगा। मैथ्स भी है, मतलब इंजीनियरिंग मिलिट्री सर्विस भी है, I M E भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये सब चीजें जो है, बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी डिफेंस से रिलेटेड। तो आंसर है जबलपुर। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने भारत के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य किया था पूछा गया है। तो ये जो उन्होंने किया था ये लाहोटी जी ने किया था। तो रमेश चंद्र लाहोटी जो थे इन्होंने जो है इसके रूप में यहां पर काम कर चुके हैं। तो आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि खाद्य पौधों का अनुसंधान मंच कहां पर स्थापित किया जाएगा? ये उस समय का करंट अफेयर्स है, यानी कि 2016-17 का ये करंट है। तो उस समय जो ये आंसर था ये था अमलाहा। क्या था आंसर? अमलाहा था। तो देखिए भाई, आप लोग अगर करंट अफेयर्स की यहाँ पे बात कर रहे हो तो करंट अफेयर्स अगर आपको देखना है तो मैंने तीन महीने का एमपी का मोस्ट IMP 62 क्वेश्चन बताए हैं। तो यहाँ पर आई बटन में मैं लिंक दे दे रहा हूँ, उस पर जाकर उस वीडियो को आप देख लो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी अमलाहा। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई थी? तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की बात करें तो 80, इक्यासी, तिरासी, बयासी कब हुई थी? तो ये हुई है आपकी 81 में। कहाँ? 81 में यहाँ पे हुई है। तो ये याद रखना है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। अगला प्रश्न है कि तानसेन पुरस्कार जो है कब स्थापित किया गया था? तो तानसेन पुरस्कार की अगर हम बात करें तो ये आपको 1980 में स्थापित किया गया था। तानसेन जी को आपको जानते हैं कि ऐसा बोला जाता है कि जब वो अपना वाद्य यंत्र बजाते थे तो बारिश तक हो जाती थी, दिया जल जाते थे, तो ऐसा ऐसा वो राग छेड़ते थे। अगला प्रश्न है जो कि सत्रहवें नंबर का प्रश्न है कि ओम का जो ओमकारेश्वर का दीप है स्वाभाविक रूप से किस आकार का है? तो भैया ओमकारेश्वर का जो दीप है स्वाभाविक रूप से ओम का ही आकार है, इसलिए उसको ओमकारेश्वर बोला जाता है। तो उसका आंसर है ओम। तो चौथा आंसर इसका एकदम सही आंसर होगा। तो I hope कि ये क्लियर हो गई होंगी चीजें आपको। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश सरकार ने वार्षिक बजट पेश करते हुए 2017 को क्या घोषित किया, यानी कि 2017 का जो ईयर है उसको हम क्या कहते हैं? खाद्य सुरक्षा, शिक्षा वृद्धि, शिशु कल्याण, गरीबी कल्याण वर्ष। तो इसको बोला जाता है गरीबी कल्याण वर्ष, यानी कि ऑप्शन डी सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। इसको मतलब गरीबी कल्याण वर्ष के रूप में घोषित किया गया है। ऐसा क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि गरीबी कल्याण वर्ष को किस वर्ष को मनाया जाएगा, तो 2017 इसका सही आंसर होगा, यानी कि उल्टा क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, तो इसको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि भोजशाला मंदिर कहां पर स्थित है? तो भोज जो भोजशाला है वो धार में आपको स्थित आपको देखने को मिलेगा, तो धार जिला इसके लिए आ, सही आंसर होगा धार। तो आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं कि राजकुमार वर्मा एक प्रसिद्ध हैं, क्या है वो? खिलाड़ी है, पत्रकार है, कवि है, वैज्ञानिक है। तो वो एक पोएट है, यानी कि एक वो कवि है। तो राजकुमार वर्मा एक प्रसिद्ध कवि है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कवि।
तो ये यहाँ पर शिफ्ट का पहला शिफ्ट था उन्नीस तारीख का। कल आपको दो वीडियो इसको मिल जाएंगे, एक में हम पढ़ लेंगे इसका सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट। तो जल्दी जल्दी करेंगे हम इसको, मोस्ट प्रोबेबली दस दिन में हम पूरे इसके जो चौबीस शिफ्ट में पेपर हुए थे पूरे इनको हम इनको कवर कर लेंगे। तो ये आपको बहुत मददगार सिद्ध होंगे, क्योंकि एमपी जीके के जो क्वेश्चन है वो आपसे एग्जाम में रिपीट हो जाते हैं कई एमपी व्यापम में, तो आपको सहूलियत होगी जो एग्जाम होने वाला है अट्ठाईस से उनतीस तारीख को, ठीक है। तो अगर आपको अच्छा लगा है सेशन तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ Share कीजिए और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।